हेलो गोस्टली आर्मी, कैसे हैं आप सब? तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी को डेली वीडियोस पसंद आ रही होंगी। एंड ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल को द Conjuring 3 यानी कि the devil made me do it का ट्रेलर आया है और इस वीडियो के अंदर हम इस ट्रेलर को ब्रेक डाउन करने वाले हैं। ये फिल्म ट्रू इवेंट से इंस्पायर्ड है जो कि फोर्थ ऑफ जून 2021 को थिएटर्स एंड HBO Max पर रिलीज होने वाली है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Michael Chaves ने, जिन्होंने द कर्स ऑफ लायोरोना को भी डायरेक्ट किया था। बात करें पहली दो Conjuring फिल्म्स की तो उनको James Wan ने डायरेक्ट किया था। ये film famous paranormal investigators Ed Warren and Lorraine Warren के एक केस पर आधारित है। ट्रेलर के अंदर हम Patrick Wilson and Vera Farmiga को एड एंड लोरेन के रूप में देख पाएंगे। इस फिल्म की कहानी आर्नी जॉनसन नाम के एक आदमी के ऊपर है जिसने अपने ही लैंडलॉर्ड यानी कि मकान मालिक को ही मार डाला था। मर्डर के बाद में पुलिस को आर्नी सेमी कॉन्शियस स्टेट में मिला था, जिस चीज को हम ट्रेलर में भी देख पाते हैं। यहाँ पर आर्नी का ये दावा था कि उसे कुछ याद नहीं है और उसको ऐसा लग रहा है कि उसने किसी का मर्डर किया है। अब रियलिटी में सिक्सटीन्थ ऑफ फेब 1981 को 19 साल का आर्नी जॉनसन अपनी 26 साल की गर्लफ्रेंड डेबी के साथ में लंच करने गया था। डेबी की कजन मैरी जो कि 9 साल की बच्ची थी वो भी वहां पर थी। सिस्टर्स वांडा एंड जेनिस भी वहां पर थे। इन सबको उस दिन आर्नी का बिहेवियर ऑड लगता है, लाइक वो एक अलग ही आदमी हो। आर्नी एंड डेबी के बॉस कम लैंडलॉर्ड एलन बोनो भी उनके साथ थे, यानी कि वो भी लंच कर रहे थे। लंच के दौरान एलन एंड आर्नी दोनों हैवी ड्रिंक करते हैं। ड्रिंक के बाद में एलन मैरी को हैरस करने लगता है। आर्नी को इस चीज से काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है एंड इन दोनों में फाइट हो जाती है। फाइनली आर्नी एलन पर अपने पॉकेट नाइफ से हमला करता है जो कि 5 इंच लंबा था। एलन की डेथ लेटर ऑन हॉस्पिटल में हो जाती है और आर्नी वहां से भाग जाता है। और पुलिस के हाथ लगने पर आर्नी ये कहता है कि मैंने कोई भी खून नहीं किया है और डेविल ने मुझसे ऐसा करवाया है। एंड आप में से बहुत लोग नहीं जानते होंगे कि conjuring 3 का नाम पहले कुछ और था। उसका टाइटल था Conjuring 3 the devil's our, जो कि चेंज करके the devil made me do it कर दिया गया है। ये मर्डर ब्रुकफील्ड कनेक्टिकट के 193 साल की हिस्ट्री में पहला केस था। वहां पर पुलिस स्टेशन शुरू हुए 30 साल ही हुए थे, बट इससे पहले मर्डर की खबर कभी भी नहीं आई थी। इसलिए शहर के लोगों के अंदर इस केस को लेकर काफी दहशत थी। हम टीवी मीडिया को भी इसे कवर करते हुए देख पाते हैं। अब फिल्म के अंदर एलन बोनो का नाम चेंज करके ब्रूनो सोल्स कर दिया गया है। खैर, ट्रेलर के अंदर आर्नी जॉनसन पर मर्डर का केस चलाया जाता है, जहां पर वो खुद को निर्दोष कहता है, डेविल से पजेस होने की बात भी करता है। एक सीन के अंदर हम एड वॉरेन को टेस्टिफाई करते हुए भी देखते हैं। यहाँ पर उसको एक एक्सपर्ट डीमोनोलॉजिस्ट विटनेस के तौर पर बुलाया गया था।
आर्नी के डिफेंस लॉयर ये प्रूव करना चाहते थे कि डेविल सच में है। यदि कोर्ट गॉड में विश्वास रखती है तो उसको डेविल में भी विश्वास रखना होगा। अब मैं आपको बता दूं कि यूएस के हर कोर्ट में लिखा होता है इन गॉड वी ट्रस्ट, मतलब कि कोर्ट गॉड के अस्तित्व पर यकीन रखता है। लॉयर की ये थियोरी थी कि गॉड है तो डेविल भी है, डेविल है तो पोजेशन है, और पोजेशन है तो आर्नी विक्टिम है और उसने ये मर्डर नहीं किया है बल्कि उससे ये करवाया गया है। और यहाँ पर डेविल रियल में मर्डरर है ना कि आर्नी, इसलिए लॉयर कई सारे एविडेंसेस विटनेस को भी पेश करता है। हम मर्डर वेपन्स को भी देख पाते हैं। खैर आगे हम पुलिस को अपनी इन्वेस्टिगेशन करते हुए देखते हैं। हम एक घर देखते हैं और उसके पास एक लेक भी होती है। पुलिस की मदद एड एंड लोरेन कर रहे होते हैं। कई सारे पुलिस ऑफिसर्स यहाँ पर स्केप्टिक थे। अब यहाँ पर आर्नी की गर्लफ्रेंड डेबी ग्लैडजल को भी यही लगता है कि आर्नी पजेस्ड हुआ था और हम ये सारी बातें उसको पुलिस को बताते हुए भी देखते हैं। आगे हम डेविड ग्लैडजल नाम के एक बच्चे को देखते हैं जो कि डेबी का छोटा भाई था। वो अपने वाटर बेड पर सो रहा होता है और उसके बेड पर हम हल्के से किसी डिमोनिक फिगर के फेस को भी देखते हैं। लेटर ऑन वो इसी डीमन से पजेस भी हो गया था। डेविड के फैमिली ने एड एंड लोरेन को स्टडी करने के लिए बुलाया था। अब यहाँ पर हम एड एंड लोरेन को डेबी के घर को, बेसमेंट को चेक करते हुए देख पाते हैं। लोरेन का यहाँ पर यह कहना था कि डेबी की पूरी फैमिली कर्स्ड है। वहां पर एक विच का टोटम भी मिलता है जिसे वो डेबी को दे देती है और उसको ऐसा लगता है कि यहाँ पर कोई विच है और ये उसी का कर्स है। असल में एड एंड लोरेन ने ही डेविड पर एग्जॉर्सिज्म करने का आइडिया दिया था। लोकल चर्च ने एग्जॉर्सिज्म किया भी था, कई सारे प्रीस्ट को बुलाया भी गया था। एंड यहाँ पर आर्नी डेबी का बॉयफ्रेंड था। अब एक थ्योरी के मुताबिक आर्नी ने ही डेविड के अंदर के डीमन को उकसाया था। उसने उसे पजेस करने का चैलेंज भी दिया था। इस चैलेंज के बाद में डेविड ठीक तो हो गया पर आर्नी में डिमोनिक सिम्टम्स दिखने लगे थे। अब आगे ट्रेलर के अंदर लोरेन को पुलिस डिटेक्टिव सार्जेंट क्ले से बात करते हुए हम देखते हैं। अब सार्जेंट क्ले यहाँ पर एक रैशनलिस्ट होता है और वो ऐसी भूतिया चीजों पर विश्वास नहीं रखता था। लोरेन उसको ये कहती है कि उसको ऐसे विजन्स आते हैं जो कि आम लोग नहीं देख पाते। डेबी के घर के आसपास स्पिरिट वर्ल्ड से कनेक्शन ज्यादा था और हम लोरेन को स्पिरिट वर्ल्ड से कनेक्ट होते हुए पहली मूवी से ही देखते आ रहे हैं, जहां पर वो उन विजन्स में खो जाया करती थी। लाइक वो किसी भी जगह को टच कर कर एक शॉर्ट बस्ट ऑफ टाइम को देख पाती थी कि वहां पर हुआ क्या था। अब ये डेबी के घर के आसपास वहां पर सारी चीजों को जानने के लिए आती है एंड मे बी यहाँ पर लोरेन वो देखने की कोशिश कर रही है जिस कारण से आर्नी ने अपने लैंडलॉर्ड को एक चाकू की मदद से मार दिया था। मे बी पास्ट में कुछ ऐसा हादसा हुआ होगा जहां पर एक पॉकेट नाइफ का इस्तेमाल हुआ होगा। लोरेन अब यहाँ पर स्पिरिट वर्ल्ड से कनेक्ट हो जाती है। यहाँ पर हम डे लाइट को नाइट में कन्वर्ट होते हुए देख पाते हैं, इम्प्लाइंग कि लोरेन अब स्पिरिट वर्ल्ड में है। वहां हमको पेड़ों के पीछे किसी लड़की के हाथ दिखाई देते हैं। लेटर ऑन वो लड़की भागने लगती है और यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि ये लड़की डेबी हो सकती है। डेबी किसी डीमन से डरकर भाग रही होगी। आगे हम डेबी को डीमन से पजेस होते हुए भी देख पाते हैं और इसी के बीच में एक सीन भी है जहाँ पर एक डीमन को हम उल्टे पैरों से चलते हुए देखते हैं। ये प्लेस शायद से जेल हो सकती है जहां पर आर्नी को लॉक किया होगा।
बिकॉज़ डिमोनिक पोजेशन इतनी आसानी से जाता नहीं है। अब आगे की सीन में हम फादर गॉर्डन को डेबी के घर पर आते हुए देखते हैं। लोकल चर्च ने डेविड पर एग्जॉर्सिज्म करने के लिए कई सारे प्रीस्ट को बुलाया था। उनमें से रोम से आई प्रीस्ट फ्रांसिस ई वर्गुलैग भी शामिल थे। फिल्म के अंदर उनका नाम बदलकर फादर गॉर्डन रख दिया गया है। आगे हम फादर गॉर्डन को लोरेन और एड को वार्न करते हुए देखते हैं कि डेविल के पुजारी को हल्के में लेना नहीं चाहिए, और हम सब जानते हैं कि विचेस डेविल की पूजा करती हैं। फिल्म के अंदर यूजीन बॉन्ड्यूरोंट को हम ऑक्यूलिस्ट का रोल करते हुए देख रहे हैं। शायद ये वही विच है जिसने डेबी की फैमिली को कर्स किया था और शायद से यही डिमोनिक पोजेशन करवा रही होगी। अब एक सीन में हम इस अकलिस्ट को आर्नी के घर पर भी देखते हैं। वुड्स में लोरेन अब भागने लगती है एज इन वो स्पिरिट वर्ल्ड में डेबी का पीछा कर रही थी। वो एक प्लेस पर जाकर रुकती है और किसी को चाकू से मारने लगती है, जिसे एड नॉर्मल वर्ल्ड में भी देखता है, और ऐसा हमने कॉन्जरिंग 2 फिल्म में भी देखा था। अगले सीन में हम लोरेन को किसी से गले लगते हुए देखते हैं और वो रो रही थी। शायद से एक कोर्ट हाउस होगा जहां पर आर्नी को 20 साल की सजा सुनाई गई थी। अब यहाँ पर एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर लोरेन फिर से वुड्स में भागते हुए दिखाई देती है। डेविड भी हमेशा की तरह किसी डीमन से डर कर बैठा है और उस पर ऊपर से कोई डीमन हमला करने आता है। हम लोरेन को ये भी कहते हुए सुनते हैं कि वो फिर से सैटेनिक शक्तियों को हासिल कर रही है। मतलब इस विच को लोरेन जानती है और उसकी हिस्ट्री को भी जानती है। कहीं यहाँ पर बैथशिबा और नन का रोल तो नहीं है। खैर अब हम उस विच को देखते हैं जो कि एक पुराने खंडर जैसे प्लेस में थी। वो एक सैटेनिक रिचुअल करने की तैयारी में है। उसके सामने एड जैसा एक शख्स है और अगले सीन में हम लोरेन को एड की ओर भागते हुए देखते हैं, बट रास्ते में ही वो विच में कन्वर्ट हो जाती है और वो आकर एड पर कुछ लाल पाउडर फेंक देती है। अब यहाँ पर ऐसा लगता है कि विच और लोरेन दोनों ही स्पिरिट वर्ल्ड में हैं। स्पिरिट वर्ल्ड में ही विच लोरेन को हॉन्ट कर रही है। आगे हम एड को उन सभी रिचुअल्स को तोड़ते हुए भी देखते हैं। वो लोरेन को स्पिरिट वर्ल्ड से बाहर लाने के लिए चिल्लाता भी है। हम डेविड के एक सीन को देखते हैं जहां पर एड एंड लोरेन उससे सवाल पूछ रहे होते हैं और वहां पर आर्नी भी था। इस टाइम डेविड को हम वॉयलेंटली पोजेस होते हुए देखते हैं। वो आर्नी को उठाकर फेंक देता है और शायद से यहीं पर आर्नी ने डीमन को चैलेंज किया होगा, लाइक बच्चे को छोड़ दो और हिम्मत है तो मुझे पजेस करके दिखाओ, लोल। और लेटर ऑन आर्नी पजेस हो ही गया था। अब आर्नी को जेल रूफ के अंदर दिखाया जाता है और उसके गले में चेन थी। वो सुइसाइड करने जा रहा था। आगे father Gordon Ed and Lorraine को वार्न करते हैं कि आर्नी को बचाने के लिए बहुत बड़ी कीमत देनी होगी। लोरेन को हम स्पिरिट वर्ल्ड में एक इल्यूजन में फंसे हुए भी देख पाते हैं। शायद विच ने ही उसे वहां पर फंसा दिया होगा ताकि वो उसको हरा ना पाए। अब सुइसाइडल आर्नी को मेंटल असाइलम में शिफ्ट किया जाता है जहां पर उसका एग्जॉर्सिज्म चल रहा होता है। हम एड एंड लोरेन को भी हॉस्पिटल में देखते हैं, बट आर्नी के अंदर का डीमन काफी ज्यादा पावरफुल था, एज वो प्रीस्ट पर ही हमला करता है। वो हवा में उड़ने लगता है और इसके विजुअल इफेक्ट्स काफी बढ़िया हैं। लेटर ऑन हम लोरेन को वुड्स में भागते हुए देखते हैं जो कि एक क्लिफ पे आकर रुक जाती है, जो कि मेरे ख्याल से उसी फॉरेस्ट का सीन होगा जहां पर उसको सारे विजन्स आए थे। यहाँ पर एड भी उसका पीछा करता है जहां पर एक डिमोनिक हाथ लोरेन को नीचे खींचने लगता है और बूम, ये Trailer Breakdown यहीं पर खत्म हो जाता है। अब दोस्तों क्लियरली ये इस साल की सबसे बढ़िया हॉरर फिल्म में से होने वाली है एंड काफी बड़ी बजट की फिल्म भी होगी, एज इसको काफी कड़ी मेहनत से बनाया जाने वाला है। इवन दो ये ट्रू स्टोरी से इंस्पायर्ड है, लेकिन इसमें काफी सारा फिक्शन ऐड किया गया है एंड ऑब्वियसली फिल्म्स के अंदर थोड़ा मसाला लगाना पड़ता है। एंड बात करें कॉन्जरिंग 2 की, तो वहां पर वैलक की स्टोरी पूरी तरह से फिक्शनल थी और यहाँ पर विच की स्टोरी फिक्शनल है। रियल में आर्नी एंड डेविड को डीमंस ने पजेस किया था, ना कि किसी विच ने। और यहाँ पर विच कर्स का एक अलग ही एंगल दिखाया गया है। मेन थियोरी यहाँ पर यह है कि वैलक या फिर डिमोनिक एंटिटीज इस बार एड एंड लोरेन को रोकने के लिए विच की मदद ले रही हैं। अब मेरे ख्याल से यहाँ पर एक विच ने इस फैमिली को कर्स किया है एंड यहाँ पर जो डिमोनिक एंटिटीज हैं वो शायद से एड एंड लोरेन के पास्ट में से हो सकती हैं। एंड यहाँ पर बात करें कुछ सोर्सेज के बारे में, तो वहां पर नन भी इस फिल्म में होगी और ये फिल्म पूरे कॉन्जरिंग फ्रेंचाइज को कनेक्ट कर देगी। I mean movie release होने से पहले काफी सारी अफवाहें उड़ती हैं, तो शायद से ये उनमें से हो सकती है, लेकिन अगर ये ऐसा करते हैं तो बहुत ही बढ़िया फिल्म ये बन सकती है, क्योंकि अगर ये सिंपल एक अलग केस होगा तो मतलब उतना मजा नहीं आएगा। लाइक पहले भी हम फिल्मों में ये सब कुछ देख चुके हैं, तो यहाँ पर अगर कुछ नया होता है तो मेरे को काफी ज्यादा मजा आएगा। खैर अब सभी हॉरर फैंस की तरह मुझे भी इस फिल्म का पिछली साल से बेसब्री से इंतजार है। यदि सी नाइनटीन ना हुआ होता तो ये अब तक रिलीज हो चुकी होती। डेविड एंड आर्नी के केस पर ही बेस्ड एक हॉरर फिल्म साल 1983 में आई थी, डीमन मर्डर केस। अगर आप चाहते हैं कि मैं उसको एक्सप्लेन करूं तो बता देना, नहीं तो हम डायरेक्टली conjuring 3 भी एक्सप्लेन कर देंगे। एंड मेरे ख्याल से हम उसको एक्सप्लेन कर ही लेते हैं, क्योंकि जब conjuring 3 आएगी और जब मैं उसको एक्सप्लेन करूंगा तो यहाँ पर हम दोनों में डिफरेंशिएट कर पाएंगे कि कितना अलग है। अब बात करें आर्नी की, तो उसको 5 साल के बाद ही रिहा कर दिया गया था for his good behaviour and Debbie ने उससे शादी भी की थी। उसे हमेशा ऐसा लगता था कि आर्नी इनोसेंट है। एंड आप अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन पूछते हैं तो यहाँ पर आर्नी मर्डरर था, क्योंकि उसने काफी ज्यादा हैवी ड्रिंक कर रखी थी। डीमन की बात तो छोड़ दो, ड्रिंक करने के बाद में अच्छे अच्छे होश में नहीं रहते एंड क्या करते हैं क्या नहीं करते कुछ भी याद भी नहीं रहता। और आर्नी तो मात्र 19 साल का लड़का था, शायद से जवानी में बहक गया होगा। एंड अगर कुछ बुक्स के मुताबिक हम बात करें तो ये पूरा लीगल केस एक होक्स है। एड एंड लोरेन ने पैसे बनाने के लिए ये सब किया था। उनकी ये कैलकुलेशन थी कि इस केस की पब्लिसिटी से मिलियंस ऑफ डॉलर्स आएंगे, जो कि हुआ भी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और आप सबकी क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड आज सब लोग कमेंट कर कर जाएंगे क्योंकि conjuring 3 की कसम है आप सबको। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।